Srinagar, Srinagar, Srinagar.
हमारे जम्मू में इतने टूरिस्ट कब आएंगे?
अब आएंगे, क्योंकि मोदी जी यहाँ के ऐतिहासिक स्थानों को इंटरनेशनल पहचान दिलाएंगे। मेट्रो और इंटरनेशनल एयरपोर्ट बनेगा, जम्मू बनेगा स्पेशल टूरिस्ट हब।
सच में?
हाँ, क्योंकि
जहाँ भाजपा वहाँ विकास।
शांति, स्थिरता और विकास, जम्मू कश्मीर को मोदी पर विश्वास।
का अभिवादन करता हूं। 2025 में क्वाड लीडर्स समिट का आयोजन भारत में करने में हमें खुशी होगी। बहुत बहुत धन्यवाद।
और बहुत एक्साइटेड हूँ मैं, एडिसन न्यू जर्सी से हूँ और मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ। पहली बार उनसे मिलने के लिए आ रहा हूँ और मतलब मैं बता नहीं सकता कि इतना गर्व फील हो रहा है मुझे कि I can at least उनको देख सकता हूँ यहाँ पे सबके सामने। तो बहुत ही like overwhelming, I can not even speak like what I can say feel it.
Amarjeet Shastri है, मैं हरियाणा में रोहतक का रहने वाला हूँ, लेकिन अब हम न्यूयॉर्क में रहते हैं पिछले 10 सालों से। मोदी जी आए, जी सा आ गया। मोदी जी ने जो पेटा भरा हमारी गला फोटो उतरवाया और मोदी जी की जो चेहरे की स्माइल देखी, हमारी सारी पिछले 4-5 घंटे की थकान दूर हो गई। और भगवान ऐसा प्रधानमंत्री हर देश को दे।
ये बताइए, इलेक्शन भी तो है, आप लोग जा रहे हैं वोटिंग करने के लिए?
देखो जी, आप अमेरिका की लाइफ को जानती हैं, है ना, तो बस भगवान से यही प्रार्थना है कि चीजें अच्छी हों बस। और जिस तरीके से मोदी जी के नेतृत्व में देश उन्नति कर रहा है, उसी तरीके से वो हम यहाँ जब छोटे छोटे थे तो कहते थे, हरी भरी हरियाली वाला, फल फूलों की डाली वाला, हट्टे कट्टे लोग यहाँ के, दूध दही का खाना, यह मेरा हरियाणा, यह मेरा हरियाणा, यह मेरा हरियाणा।
से आए हैं हम, उड़ीसा सोसाइटी के सब आए हुए हैं।
आप सब उड़िया हो?
ये सब, ये भी उड़िया है, ये सब उड़िया है।
क्या कहना चाहेंगे, प्रधानमंत्री जी को देखा आप लोगों ने?
मोदी जैसा प्रधानमंत्री हो तो बहुत बढ़िया है। वो पिछले हफ्ते भुवनेश्वर में भी थे, सुभद्रा योजना भी उन्होंने इनॉग्रेशन किया। We love Modi, we love Modi.
Excitement बहुत ज्यादा था, क्या कहना चाहेंगे सर? अपना नाम बताइए।
मेरा नाम लीला सुंदर जेना है, उड़ीसा सोसाइटी से हूँ।
तो आपने सुना न्यूयॉर्क में मौजूद लोग किस तरह से प्रधानमंत्री मोदी का इंतजार कर रहे हैं और उनकी उत्सुकता, उनका उल्लास, उमंग जो है और बेचैनी साफ तौर पर नजर आ रही है कि कब प्रधानमंत्री मोदी उनके बीच पहुंचेंगे और संबोधन करेंगे। अब बात करेंगे जम्मू कश्मीर के चुनाव को लेकर और चुनाव प्रचार प्रसार को लेकर। दूसरा चरण बहुत जल्द होने वाला है, कुछ ही घंटों का समय इस प्रचार में बाकी है, लेकिन इन समय में कैसे सभी राजनीतिक पार्टियां अभी भी लोगों के बीच जा रही हैं, प्रचार प्रसार कर रही हैं। तो फिलहाल बीजेपी की बात करें तो रक्षा मंत्री के दौरे को लेकर सुरक्षा व्यवस्था काफी चाक चौबंद कर दी गई है।
गृह मंत्री अमित शाह भी कल जम्मू कश्मीर के दौरे पर थे और कई सारी रैलियों को उन्होंने कल एक दिन के अंदर संबोधित किया है। अमित शाह के बाद राजनाथ सिंह अब इस प्रचार प्रसार की कमान बीजेपी की तरफ से संभालेंगे, लेकिन ये प्रचार प्रसार सिर्फ यहीं तक सीमित नहीं है, बल्कि ऑपोजिशन यानी विपक्ष की तरफ से, चाहे वो नेशनल कॉन्फ्रेंस हो, चाहे वो पीडीपी हो या अन्य छोटे दल हों, कांग्रेस भी नेशनल कॉन्फ्रेंस के साथ गठबंधन में प्रचार प्रसार कर रही है। खास तौर पर जम्मू संभाग में कांग्रेस अपने दबदबे को कायम रखना चाहती है, अपने जनाधार को वापस लौटाने के लिए हर मुमकिन प्रयास हो रहा है और जिसमें कांग्रेस ने सबसे भरोसेमंद और वरिष्ठ नेताओं को बीच में उतारा है, मैदान में उतारा है, उनमें भरोसा जताया है। लेकिन देखना होगा कि जब चुनाव होंगे तीसरे चरण में, खासतौर पर जम्मू के अंदर ज्यादातर मतदान होना है, तो तब उस समय में किस तरह से लोगों का रुझान रहेगा, किन की पॉलिसीज पे लोगों का ध्यान केंद्रित होगा, ये अहम सवाल है। फिलहाल चुनाव प्रचार की प्रक्रिया लगातार जारी है। अब कुछ घंटे और हैं रूपाली, जिसके बाद दूसरे चरण का प्रचार प्रसार थम जाएगा।
बिल्कुल शीतल, इसी के साथ अभी बात की जाए भारतीय जनता पार्टी की तो लगातार बड़े दिग्गज नेता, चाहे वो बात की जाए सीएम योगी आदित्यनाथ की या फिर भजनलाल शर्मा की, तो उनका भी यहां पर प्रचार प्रसार में स्टार प्रचारकों की लिस्ट में नाम सामने आया है। जहां पर आपको बात बता दें कि पुंछ में जनसभा को संबोधित करते नजर आएंगे रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह और यहां पर रैलियों को जो है संबोधित किया जाएगा और अलग अलग जगह पर अलग अलग वक्त पर ये रैलियां की जाने वाली है। और आपको बता दें कि पुंछ के कोतरांका, फवारा चौक और आर्मी ग्राउंड सुंदरबनी में ये रैलीज होने वाली है और पूरी धुआंधार रैली जो है सभी सियासी दलों की की जा रही है। लेकिन अगर बात की जाए पहले चरण के चुनावों की मतदान की, तो साफ तौर पर यह देखने को मिला कि किस तरीके से भारी भरकम संख्या में जो है वोट मिला और साफ तौर पर अब जितनी भी सियासी दल है, जितनी भी पार्टीज है, वो मैदान में उतर चुकी है। हमारे साथ सनी शर्मा जुड़ चुके हैं। सनी, बताइएगा, रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह पुंछ पहुंच रहे हैं, क्या कुछ उत्साह लोगों में है, किस तरीके का जोश उत्साह कार्यकर्ताओं में देखने को मिल रहा है?
बिल्कुल, आपको बता दें 25 तारीख को पुंछ में चुनाव हो रहे हैं और चुनाव से पहले राजनाथ सिंह जी आज पुंछ पहुंच रहे हैं और लगभग 11, 11:30 बजे के करीब राजनाथ सिंह जी जो है वो पुंछ पहुंचेंगे। और अगर हम बात करें तो सुबह से ही लोग जो है राजनाथ सिंह को सुनने के लिए जो है वो पहुंच रहे हैं। अगर हम बात करें तो जिस तरह से पिछले कई दिनों से हम देख रहे थे कि पुंछ के अंदर अलग अलग पार्टियां जो है वो प्रचार कर रही थी, वहीं भाजपा भी इस बार जोरों शोरों से जो है वो प्रचार कर रही थी। कल हमने देखा कि पुंछ के सुरनकोट और मेंढर के अंदर जो है अमित शाह का दौरा था, तो आज अगर हम बात करें तो पुंछ के अंदर राजनाथ सिंह जी का दौरा है, जिसमें आज राजनाथ सिंह जी पुंछ के कृष्ण चंद्र पार्क में जो है वो जो है आज लोगों।
बिल्कुल सनी, देखिए जिस तरह से बीजेपी प्रचार प्रसार कर रही है, गृह मंत्री अमित शाह ने कई रैलियां की, अब रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह पहुंच रहे हैं, तमाम बड़े नेता प्रचार प्रसार में जुटे हुए हैं, पूरी ताकत झोंक दी है। क्या लगता है पिछले 10 साल का कार्यकाल केंद्र सरकार में और जन कल्याणकारी नीतियों को यहां पर पहुंचाने का दावा हो या फिर जो स्टेटस खासतौर पर पहाड़ियों को मिला है पुंछ राजौरी के इलाके में, क्या उसका प्रभाव इन चुनाव में देखने को मिल सकता है?
करें तो जिस तरह से पहाड़ियों की अगर बात करें तो पहाड़ी कबीला जो है इस बार जो है वो हक जो है उस जो पहाड़ियों को मिला है उसका दर्जा जो है वो मिला है, उसको लेकर पहले ही पहाड़ी जो कह चुके हैं कि इसका बदला जो बेनिफिट हमें मिला है उसका जो हम पर एक पिछले कई सालों से हमारी ये मांग थी उसको भाजपा ने जो है वो पूरा किया और हम इस बार जो वोट है वो भाजपा को जो है वो ही करेंगे।
बिल्कुल, क्या मुद्दे होंगे और पुंछ के लोगों के सामने खास तौर पर, क्योंकि इस बार जो खिचड़ी है, एक सियासी खिचड़ी जिसे कह सकते हैं, बहुत सारी पार्टियां मैदान में हैं, बहुत सारे छोटे छोटे दल भी हैं, इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स भी उतरे हुए हैं और 10 सालों के लंबे अंतराल के बाद चुनाव हो रहे हैं।
चुनाव हो रहे हैं और कई पार्टियां जो है मैदान में हैं। अगर हम बात करें तो कई आजाद उम्मीदवार भी इस बार जो है वो मैदान में उतरे हैं, पर जिस तरह से भाजपा इस बार जो है वो मेहनत कर रही है, तीनों सीटों पर पुंछ की मेंढर हो या सुरनकोट हो या पुंछ हो, भाजपा लगातार जो है वो जनता के बीच पहुंच रही है और जनता से जो है लगातार जो है वो इस जो मोदी जी के 10 साल का कार्यकाल है उसको लेकर।
बिल्कुल सनी, इसी के साथ अगर बात की जाए, ये रिजर्वेशन जब पहाड़ी बकरवाल समुदाय को मिली थी तो उन्होंने साफ तौर पर कहा था कि जब चुनाव होंगे तो एहसान के बदले एहसान जो है वो चुकाया जाएगा। तो क्या कुछ लगता है भारतीय जनता पार्टी को इस चीज का किस तरीके से फायदा मिल सकता है?
जी बिल्कुल, अगर हम बात करें तो जिस तरह से पहाड़ियों ने कहा था कि एहसान का बदला जो है एहसान से जो है वो चुकाया जाएगा, वही सुरनकोट और मेंढर के अंदर भी देखा गया है कि बड़ी संख्या में जो लोग हैं वो वहां पर पहुंचे थे और आज भी देखा जा रहा है कि पहाड़ी कबीला हो या उसके अलावा गुज्जर बकरवाल लोग हों वो यहाँ पर पहुंच रहे हैं और बड़ी तादाद में लोग जो है अमित शाह को, राजनाथ सिंह जी को सुनने के लिए पहुंच रहे हैं और उसी तरह कल भी अमित शाह जी को सुनने के लिए पहुंचे थे। अगर हम बात करें तो कुछ ही देर के बाद जो है राजनाथ सिंह जी पुंछ पहुंचेंगे और उससे पहले अगर हम बात करें तो जल्द सैलाब जो है लोगों का यहाँ पर पहुंच रहा है और लोगों का यही कहना है कि इस बार हमने वो कर्ज जो है वो चुकाना है जो भारतीय जनता पार्टी ने हमें जो है एक सौगात जो है वो दी है।
ठीक है सनी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका जानकारी देने के लिए। और इसी के साथ जम्मू कश्मीर की अगर बात की जाए तो आतंकियों के खिलाफ इस वक्त बड़ा ऑपरेशन जो है वो जारी है और ये बड़ी खबर जो है जम्मू कश्मीर से निकलकर सामने आ रही है, जहां पर आपको बता दें बीएसएफ के जवानों को एक और बड़ी कामयाबी जो है वो मिली है और एलओसी पर नाकाम घुसपैठ की कोशिश जो है वो नाकाम कर दी गई है। हथियार और गोला बारूद जो है भारी मात्रा में बरामद किया गया है। फिलहाल अब और ज्यादा सख्ती से सुरक्षा व्यवस्था जो है जम्मू कश्मीर में कर दी है, क्योंकि एक तरफ विधानसभा चुनाव जो है वो चल रहे हैं और दूसरी तरफ लगातार ये घुसपैठ की कोशिश जो है यहाँ पर आतंकियों द्वारा की जा रही है। लेकिन बीएसएफ को बड़ी कामयाबी मिली है और कोशिश को नाकाम करते हुए भारी मात्रा में बीएसएफ ने गोला बारूद बरामद किया।
एक तरफ जम्मू कश्मीर के अंदर चुनाव भी चल रहे हैं और दूसरी तरफ पाकिस्तान की तरफ से जो बौखलाहट है वो साफ तौर पर नजर आ रही है और आतंकियों को घुसपैठ कराने की कोशिश पाकिस्तान की तरफ से की जा रही है। लगातार इन्फिल्ट्रेशन के प्रयास यहां पर हो रहे हैं, लेकिन उसको कैसे नाकामयाब जो है हमारी बीएसएफ और सेना के जवान कर रहे हैं, जम्मू कश्मीर पुलिस कर रही है, वो सराहनीय है। और एक बार फिर से बीएसएफ को एक बहुत बड़ी सफलता एलओसी पर हाथ लगी है। कई सारे आतंकियों को घुसपैठ करने से रोका गया है और सामान भी बरामद किया है जो आपके सामने है। टीवी स्क्रीन पर आप तस्वीरें देख सकते हैं। ये सामान जो है ये उसी एलओसी के इलाके में वहां पर बरामद किया गया है जहां पर घुसपैठ की कोशिश हो रही थी। इतना ही नहीं, एक तरफ घुसपैठ की कोशिश को रोकना ये एक बहुत बड़ी चुनौती और दूसरी तरफ जो घुसपैठ कर चुके लोग हैं, जो अंदर आ चुके हैं और उनको भी मार गिराना जो है वो भी एक बहुत बड़ी चुनौती है। लगातार ये किया जा रहा है। किश्तवाड़ में भी इस वक्त मुठभेड़ जारी है, वहां पर सर्च ऑपरेशन हो रहा है। चलिए अगली बड़ी खबर, बीती रात आतंकियों के साथ मुठभेड़ जारी है। किश्तवाड़ में सेना ने सर्च ऑपरेशन चलाया है। देखिए, जम्मू कश्मीर के किश्तवाड़ में 13 सितंबर को पहली बार वो मुठभेड़ हुई थी, 2 जवान शहीद हुए थे और लगभग 7 से 8 दिनों के बाद एक बार फिर से उसी घेरे को सक्रिय कर दिया गया है, क्योंकि उस दिन से आज दिन तक वहां पर जो घेरा था, जो चक्रव्यूह सेना की तरफ से रचा गया था, उस चक्रव्यूह के अंदर वो सभी आतंकी फंसे हुए हैं। अभी तक ग्राउंड सोर्सेज से खबर आ रही है, उसमें बताया जा रहा है कि 1 से 2 आतंकियों को मार गिराया है, लेकिन आधिकारिक तौर पर इसकी पुष्टि नहीं हुई है। ऑफिशियल पुष्टि इस खबर पर नहीं हुई है। हो सकता है बहुत जल्द ये पुष्टि भी हो जाए, लेकिन कुल मिलाकर अभी जो खबरें उड़ रही हैं, जो अफवाहें उड़ रही हैं रूपाली, 2 आतंकियों को मार गिराने की यहां पर बात की जा रही है।
बिल्कुल शीतल, इसी के साथ आपको बता दें कि साफ तौर पर लगातार ये देखने को मिल रहा है कि किश्तवाड़ के छात्रू एरिया जो है वो अब हाईलाइट हो रहा है। लगातार एनकाउंटर चल रहे हैं और अजय शान भी हमारे साथ जुड़ चुके हैं किश्तवाड़ से हमारे संवाददाता। अजय, बताइएगा क्या कुछ अपडेट इस वक्त निकलकर सामने आ रहा है, क्या कुछ कितने आतंकी जो है वहां पर छिपे हैं और अभी एनकाउंटर का क्या कुछ अपडेट है?
रूपाली, देखिए 13 सितंबर के जो मुठभेड़ के बाद वहां पर जो सुरक्षा घेरा था वो अब कहीं ना कहीं निकट आता जा रहा है आतंकियों के, क्योंकि कल रात 3 आतंकियों के साथ मुठभेड़ हुई है, उसमें से एक मारा गया, ऐसी अपुष्ट खबरें आ रही हैं, लेकिन अभी तक कोई सरकारी इसमें क्लियरेंस नहीं आई है।
ये आरएसपुरा में था, इन्होंने बताइए।
आज सुबह से ही हेलीकॉप्टर बार बार उस इलाके में जा रहे हैं, अतिरिक्त सुरक्षा बल भेजे गए हैं और ऊपर से हवाई मार्ग से भी निगरानी रखी जा रही है। तो कहीं ना कहीं चारों तरफ से उस पहाड़ी को घेरा गया है जहां पर आतंकवादी है, लेकिन अभी तक आज कोई कांटेक्ट नहीं हुआ है। कल शाम को देर रात तक कुछ फायरिंग जरूर होती रही, लेकिन ताजा मुठभेड़ अभी नहीं हुई है, फायरिंग नहीं हुई है।
लेकिन अजय, ये बताया जा रहा था कि दो आतंकियों को मार गिराया है, ऐसी खबरें उड़ रही थी, हालांकि इस पर कोई पुष्टि नहीं है।
खाली वहां पर सर्च ऑपरेशन जारी है।
क्या ये पुष्टि अभी तक हुई है? क्या कोई सोर्सेज बता रहे हैं कि ऐसा हुआ है या अभी तक नहीं?
बिल्कुल, कल शाम को जैसे ही फायरिंग थोड़ी रुक गई थी तो कुछ सोर्सेज जो ग्राउंड लेवल पे है उनका कहना था कि एक आतंकी जो है पाकिस्तान का वो मारा गया है, लेकिन ऑफिशियली अभी ये कंफर्म नहीं किया गया है क्योंकि उसकी डेड बॉडी अभी रिकवर नहीं की गई है। घना जंगल है, पहाड़ी इलाका है, खाइयाँ भी बहुत हैं, तो इस वजह से कहीं ना कहीं डेड बॉडी भी लोकेट करने में दिक्कत आ रही है, तो उस वजह से अभी कंफर्मेशन नहीं आ रही है। लेकिन ये जरूर है कि सुबह से जो सर्च ऑपरेशन है वो बड़े पैमाने पर जारी है, उसमें तेजी ही आ रही है, कमी कोई नहीं आ रही है। जी
ठीक है, चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आपका अजय जी ये तमाम जानकारी साझा करने के लिए। किश्तवाड़ में इस वक्त फिलहाल लगातार जो तनातनी है वो बनी हुई है। मुठभेड़ कल देर रात हुई थी, लेकिन इस समय मुठभेड़ जैसी स्थिति नहीं है। सर्च ऑपरेशन जारी है, चारों तरफ आतंकियों को घेर लिया गया है। बहुत जल्द ये खबर भी सामने आएगी कि तमाम जितने भी आतंकी इस इलाके में छुपे हुए हैं वो अपनी जगह पर पहुंच चुके हैं। वक्त एक ब्रेक का है, फौरन लौटते हैं।
क्या बात है भाई, बड़ा खुश लग रहा है।
भाई मोदी जी जम्मू को IT hub बनाएंगे, छात्रों को लैपटॉप टैबलेट के साथ 3000 रुपए का ट्रैवल अलाउंस भी देंगे और इसी के साथ JKPSC, UPSC की तैयारी करने वालों को 10,000 रुपए का कोचिंग खर्चा भी मिलेगा।
सच में?
हाँ, क्योंकि जहाँ भाजपा वहाँ विकास।
जहां भाजपा वहां विकास।
शांति, स्थिरता और विकास, जम्मू कश्मीर को मोदी पर विश्वास।
चलिए, ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। जैसे हम बात कर रहे थे आतंकवाद को लेकर ब्रेक से पहले, लेकिन अब आगे बढ़ेंगे। एक और बड़ी अपडेट इस वक्त आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। दिल्ली से बड़ी खबर, आज जंतर मंतर पर जनता की अदालत होगा। अरविंद केजरीवाल जनता की अदालत लगाएंगे। देखिए, अब अरविंद केजरीवाल सुप्रीम कोर्ट से निकलकर, सुप्रीम कोर्ट की शर्तों के बाद जेल से निकलकर जनता की अदालत लगाएंगे। आपके सभी नेता इसमें शामिल होंगे, सभी मंत्री, सभी विधायक इसमें शामिल होंगे और साथ ही साथ इसमें लोग भी पहुंचेंगे, दिल्ली वासी भी पहुंचेंगे। लेकिन बड़ा सवाल रूपाली ये है कि जब सुप्रीम कोर्ट ने इन्हें जमानत दी, शर्तों के आधार पर जमानत दी, इन्होंने अपने पद से इस्तीफा दे दिया, लेकिन अब जनता की अदालत में पहुंचे, मतलब सुप्रीम कोर्ट में भरोसा नहीं।
बिल्कुल शीतल, इसी के साथ आज हर किसी की नजर जो है अरविंद केजरीवाल पे है और साफ तौर पर कल अतीशी ने शपथ ग्रहण समारोह में जो है अपनी शपथ ली और उसके बाद आज जंतर मंतर पर साफ तौर पर अरविंद केजरीवाल की अगर बात की जाए तो वो भाजपा का घेराव और भाजपा के खिलाफ मोर्चा खोलते हुए नजर आएंगे और इसी में बड़े नेता, आम आदमी पार्टी के कार्यकर्ता और बहुत से लोग जो है वो शामिल होने वाले हैं। और आपको बता दें कि साफ तौर पर जिस तरीके से अरविंद केजरीवाल हमेशा ये कहते आए हैं कि मैं ईमानदार हूं, मुझे वोट दो, तो आज भी उस तरीके की तस्वीरें सामने आएंगी जहां पर अरविंद केजरीवाल का ये कहना है कि लोग उन्हें कहेंगे कि मैं ईमानदार हूं। और आज जंतर मंतर पर ये जनता की अदालत जो है वो देखी जाएगी और जिसमें भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ मोर्चा भी खोला जाएगा।
बिल्कुल, और ईमानदारी के पैमाने को लेकर इस वक्त अरविंद केजरीवाल अब जनता के बीच जाने का प्रयास कर रहे हैं। जनता से ईमानदारी को लेकर अपना सबूत या फिर उनसे सबूत लेना चाहते हैं। ईमानदार। लेकिन बड़ा सवाल यह है कि सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें शर्तों पर जमानत, तमाम शर्तें रखी गई हैं और ये केस अभी तक पूरी तरह से नहीं सिमटा है। इस केस पर अभी कार्रवाई जारी है। सुप्रीम कोर्ट ने यह भी कहा है कि जब भी जांच होगी तो आपको इसमें सहयोग करना पड़ेगा। लेकिन चुनाव भी हैं, विधानसभा के चुनाव भी चल रहे हैं। हरियाणा में आम आदमी पार्टी ने पूरी कमर कस है, 90 की 90 सीटों पर चुनाव लड़ने जा रहे हैं और खुद अरविंद केजरीवाल हरियाणा के हैं। और कुल मिलाकर इसमें कैसे जोर दिया जाए उसको लेकर कहीं ना कहीं भावनात्मक राजनीति को भी यहां पर प्रारूप दिया जा रहा है, उसको लेकर भी खेला जा रहा है। लेकिन सबसे बड़ा सवाल कि अरविंद केजरीवाल जिन लोगों के वोट से चुने हुए नेता बने, मुख्यमंत्री बने और आज एक बार जेल के आने के बाद जो भ्रष्टाचार का केस था उसके बाहर आने के बाद, जमानत के बाद उन्होंने इस्तीफा दिया और अब जनता के बीच फिर से वो जनता जो अदालत है वो लगाने जा रहे हैं। अब देखना यह दिलचस्प है कि आज पूरे दिन कितने लोग वहां पर पहुंचते हैं, किसका समर्थन मिलेगा, क्या कोई हाई प्रोफाइल पर्सनालिटी भी वहां पर पहुंचने की उम्मीदें हैं, यानी आम आदमी पार्टी के अलावा, और वो भी देखना बहुत दिलचस्प होगा। रूपाली,
बिल्कुल शीतल, इसी के साथ 15 सितंबर को अरविंद केजरीवाल ने अपने पद से इस्तीफा देने का ऐलान किया था और इसी दौरान उन्होंने कहा था कि अब वो जनता की अदालत में जाएंगे। तो आज जंतर मंतर पर ये जनता की अदालत होगी जहां पर बड़े नेता आम आदमी पार्टी के शामिल होंगे और साथ ही साथ भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ आम आदमी पार्टी का मोर्चा खुलते हुए नजर आएगा।
बिल्कुल सही कहा आपने कहा रूपाली। दिल्ली शराब नीति घोटाला का पूरा मामला था। 2021 में केजरीवाल सरकार नई शराब नीति लाई, सरकार की तरफ से एक नई शराब नीति आई, यानी शराब की पॉलिसी लेकर आए। जुलाई 2022 में एलजी ने इसमें गड़बड़ी बताते हुए सीबीआई जांच की सिफारिश की। एलजी ने, दिल्ली के ही लेफ्टिनेंट गवर्नर ने उनकी सिफारिश की। अगस्त 2022 में ईडी और सीबीआई ने केस दर्ज किए। केजरीवाल को ईडी और सीबीआई ने गिरफ्तार किया, उन्हें घोटाले का मास्टरमाइंड भी कहा। जुलाई में ईडी और सितंबर में सीबीआई ने उन्हें जेल से ही गिरफ्तार कर लिया। उसके बाद 177 दिन वो तिहाड़ जेल में रहे, लगभग 156 दिन। कुछ दिन जो है वो लोकसभा चुनाव के मद्देनजर उन्हें जमानत भी मिली थी। कुल मिलाकर 156 दिन वो जेल में रहे।
और 11 मई 2023 को सुप्रीम कोर्ट ने अफसरों की ट्रांसफर पोस्टिंग कंट्रोल का अधिकार दिल्ली सरकार को दिया। वो जेल में थी, लेकिन फिलहाल अब नया। ठीक है, इस वक्त बड़ी खबर टेस्ट से जुड़ी। चेन्नई टेस्ट में भारत की धमाकेदार जीत, बांग्लादेश को 280 रनों से भारत ने हरा दिया है। ये बड़ी अपडेट, दूसरी पारी में 234 रन पर बांग्लादेश टीम सिमटी है। पहले टेस्ट में भारत ने धमाकेदार जीत हासिल की है, शानदार जीत हासिल की है और पहले टेस्ट में बांग्लादेश को हरा दिया गया है। चेन्नई में ये टेस्ट खेला जा रहा था और इसी टेस्ट के दौरान भारत ने बांग्लादेश को लगभग 280 रनों के बड़े अंतर से हरा दिया है और इसमें बेहतरीन बल्लेबाजी और गेंदबाजी के दम पर भारत ने बांग्लादेश को हराया है। यानी पहला टेस्ट और भारत ने यह टेस्ट अपने नाम किया है। इसमें रोहित शर्मा, विराट कोहली जैसे तमाम दिग्गज जो खिलाड़ी हैं वो खेल रहे थे और कुछ नए खिलाड़ी, कुछ फ्रेश और यंगस्टर्स भी इसमें बल्लेबाजी और गेंदबाजी कर रहे थे, जिन्होंने अपने दमखम पर खासतौर पर जो ऑलराउंडर्स थे आर अश्विन, जिन्होंने पहली इनिंग में बहुत ही जबरदस्त और धमाकेदार पारी खेली, एक शतक बनाया। रविंद्र जडेजा जिन्होंने लगभग अर्धशत की पारी खेली, 86 रन उन्होंने बनाए और भारत को एक मजबूत स्थिति में पहुंचाया। नतीजन अब भारत को बांग्लादेश के खिलाफ पहला मैच है उसमें जीत हासिल हुई है। 280 रनों से यहां पर भारत ने बांग्लादेश को हराया है। आपको बता दें, पहले भारत ने 376 रन का विशाल स्कोर जो है वो बांग्लादेश के सामने खड़ा किया और उसके बाद दूसरी पारी में 287 रन बांग्लादेश की तरफ से बनाए गए, लेकिन बांग्लादेश पहली पारी में मात्र 149 रन ही बना पाई और दूसरी इनिंग में 234 पर बांग्लादेश की टीम को भारतीय गेंदबाजों ने पवेलियन पहुंचाया और पहला दिन अपने नाम कर लिया है। रूपाली,
बिल्कुल, बांग्लादेश ने आपको बता दें कि बांग्लादेश को भारत ने 280 रन से हरा दिया है और इसमें ये देखने को मिला कि जबरदस्त पारी जो है वो भारत की तरफ से खेली गई, जिसमें आपको बता दें कि भारत ने बांग्लादेश को 280 रन से हरा दिया है और साथ ही साथ यहां पर दूसरी पारी में बांग्लादेश की अगर बात की जाए तो 234 पे ऑल आउट थे और अश्विनी ने दूसरी पारी में 6 विकेट के झटके जो है बांग्लादेश को दिए और इसी के साथ भारत का स्कोर जो है 300 से ज्यादा निकलकर सामने आया।
तो आपने देखा किस तरह से भारत ने जीत हासिल की। लेकिन अब जरा आगे बढ़ेंगे, एक और बड़ी अपडेट इस वक्त आ रही है यूपी से, जहां पर सभी जिलों में प्रभारी मंत्री बैठकें करेंगे। ये बड़ी खबर है, शिकायतों के मद्देनजर अलग अलग बैठक का फैसला होगा और जो मंत्री प्रभारी हैं उनके कंधों पर यह जिम्मेदारी दी गई है। समस्याओं को सुनकर जल्द ही उन समस्याओं का निस्तारण भी करेंगे, उनका हल भी करेंगे और अफसरों की निगरानी में यह निराकरण होगा, क्योंकि जिस तरह से लोगों को जो समस्याएं प्रशासनिक स्तर पर हो रही अधिकारियों के लेवल पर हो रही हैं, उनको निस्तारण कैसे किया जाए, उसको लेकर अब ये मुहिम उत्तर प्रदेश में सरकार द्वारा जो है वो शुरू कर दी गई है। समस्याओं को सुनकर जल्द निस्तारण करने के आदेश योगी आदित्यनाथ द्वारा जो है वो दिए गए हैं, क्योंकि मुख्यमंत्री जब भी लोगों की बात आती है तो उसको लेकर हमेशा ये बड़े फैसले लेते हैं। खास तौर पर प्रशासनिक अधिकारियों पर जो है वो लगातार शिकंजा कसते हुए नजर आते हैं कि अगर आप लोगों की या लोगों के हित में काम नहीं करेंगे तो आप पर कार्रवाइयां भी होंगी। उसी के चलते ये एक बड़ी मुहिम। रूपाली।
बिल्कुल शीतल, इसी के साथ आपको बता दें कि शिकायतों के मद्देनजर अलग अलग बैठकें जो है वो की जाएंगी और खुद सीएम योगी आदित्यनाथ भी बहुत बार जो है अलग अलग जिलों में जाते हैं और लोगों की समस्याओं को सुनकर उन्हें जल्द उनका निस्तारण करने का निर्देश देते हैं। अब इसी में सभी जिलों में प्रभारी मंत्री जो है वो बैठकें करेंगे और उसके बाद लोगों की शिकायतों को जल्द से जल्द उनका निस्तारण करने का निर्देश जो है वो भी दिया जाएगा। भारतीय जनता पार्टी संगठन और अफसरों के साथ अलग अलग बैठक जो है मंत्री करेंगे। जिले में प्रभारी मंत्रियों की संगठन और अफसरों के संग एक साथ बैठक जो है ये हो रही है और जितने भी लोग जिनकी जन समस्या है उनको सुनकर जल्द से जल्द उसका निस्तारण जो है वो किया जाएगा।
बिल्कुल सही कहा आपने। और समस्याएं जो उत्तर प्रदेश के लोगों के सामने या अलग अलग जिलों में लोगों के सामने आती हैं, छोटी छोटी समस्याएं हों, बड़ी समस्याएं हों, जमीन को लेकर विवाद हो, पानी बिजली का मुद्दा हो, सड़कों का मुद्दा हो, या तमाम जो छोटे मोटे मुद्दे हैं उनका कैसे जल्द से जल्द हल किया जाए, उसको लेकर सरकार की रणनीति तय होती है। उस रणनीति के आधार पर काम होता है। सभी मंत्रियों को एक साथ एक मंच पर लाकर उनसे बैठक होती है और उसके बाद संबंधित विभागों को भी निर्देशित किया जाता है। उनके जो बड़े अधिकारी हैं, जो आला अधिकारी हैं, उनसे मुलाकात की जाती है और उसके बाद अलग अलग जिलों में मंत्रियों को उनको प्रभार दिया जाता है, उनको जिम्मेदारियां सौंपी जाती हैं, उनके कंधों पर जिम्मेदारी रहती है कि आप जाकर इस जिले की समस्याओं का निस्तारण करें, इस जिले के लोगों से मुलाकात करें, वहां की समस्याएं सुनें, क्या क्या समस्याएं आ रही हैं। क्योंकि उत्तर प्रदेश रूपाली बहुत बड़ा प्रदेश है, बहुत बड़ा राज्य है, लगभग 25 करोड़ के आसपास की आबादी है और ये 2011 के सेंसस के मुताबिक, और ये आबादी और भी बढ़ती हुई नजर आ रही है। यानी कई ऐसे देश हैं जो उत्तर प्रदेश से काफी छोटे हैं। यहाँ की कानून व्यवस्था, यहाँ के विकास कार्य, यहाँ के लोगों के छोटे छोटे कार्यों को भुनाना एक बहुत बड़ी चुनौती है। रजा अब्बास हमारे साथ ज्वाइन हो चुके हैं। रजा, जरा डिटेल में जानकारी बताइएगा किस तरह से जिलों में आकर जो प्रभारी मंत्री हैं, जिन्हें जिम्मेदारी दी गई है, वो इन समस्याओं का हल करते हुए नजर आ रहे हैं।
देखिए, हमेशा भारतीय जनता पार्टी ने हर जिले की कमान किसी न किसी मंत्री को दी है, प्रभारी बनाया है और ये प्रभारी चेंज होते हैं हर 6 महीने साल भर में। तो 2024 के चुनाव के बाद तमाम मंत्रीगण, चाहे वो राज्य मंत्री हो चाहे कैबिनेट दर्जा हो, सबसे ये कहा गया है कि एक एक क्षेत्र, एक एक जिला आप लोग को दिया जा रहा है, वहां ग्राउंड लेवल पे जाइए, कम से कम 2 दिन रहिए, लोगों की जन समस्याओं से रूबरू होइए, लोगों की समस्याओं को दूर कीजिए और अगर कोई अधिकारी उन समस्याओं का जो है निस्तारण नहीं कर रहा है तो उन पर कार्रवाई करने के लिए लेटर भी जो है हाई कमान यानी मुख्यमंत्री को लिखी है। यानी अधिकारियों की भी जानकारी देने का भी काम मंत्रियों को दिया गया है कि अगर मंत्री सही तरीके से वहां पे क्षेत्रीय अधिकारी अगर काम सही नहीं कर रहे जिला स्तर पे, तो जाहिर सी बात है योजनाओं को जो है लाभ पहुंचाना जनमानस तक सही तरीके से योगी आदित्यनाथ और प्रधानमंत्री की योजनाएं पहुंचे, सरकार की योजनाएं पहुंचे, मंत्री रूबरू हों, वहां पे कैडर से गुफ्तगू करें, बातचीत करें, हर जिले में हर विधानसभा में जा जाके प्रवास करें, कम से कम 2 दिन रुकें, क्योंकि उपचुनाव में स्थिति भारतीय जनता पार्टी को मजबूत चाहिए और योगी आदित्यनाथ अपनी किसी भी तरह से कंप्रोमाइज नहीं करेंगे।
रजा, किस तरह की समस्याएं होती हैं, किस तरह के मुद्दे होते हैं? जी, मुद्दों की क्या सीमाएं हैं, कैसी कैसी समस्याएं आम लोगों की तरफ से रखी जाती हैं?
देखिए ये जो प्रवास, जी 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 देखिए ये जब प्रवास होता है तो वहां पर जाकर कोई एक बस्ती को नॉमिनेट करके पहले ही से बता दिया जाता था यहाँ पे मंत्री जी रुकेंगे, तो कोई ग्राम सभा है या नगर पंचायत है, वहां पे मंत्री रुकते हैं और उस नगर पंचायत के अधिकारी वहां पे मौजूद होते हैं, जिला स्तर के, ब्लॉक स्तर के, और पब्लिक की पंचायत होती है, यानी वहां की लोकल आवाम होती है, वो मंत्री के सामने रूबरू होती है, वो बताती है कि आपकी पार्टी के नेता नहीं काम कर रहे हैं या जिला स्तर पर जो अधिकारी काम नहीं कर रहे हैं, योजनाएं सही तरीके से डोर टू डोर पहुंच रही हैं कि नहीं पहुंच रही हैं। क्योंकि योगी आदित्यनाथ ने अभी स्टेटमेंट दिया था जब उनका दौरा था पूर्वांचल का, उन्होंने ये कहा था अगर डोर टू डोर हमारी योजनाएं नहीं पहुंच रही हैं तो इसका मतलब जिला स्तर के अधिकारी जो हैं कहीं ना कहीं ढुलमुल रवैया अपनाए हुए हैं।
ठीक है। ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया आपका रजा, ये तमाम अपडेट हमारे दर्शकों तक पहुंचाने के लिए। रजा अब्बास जानकारी दे रहे थे। वक्त एक और ब्रेक का है, फौरन लौटते हैं। चलो ब्रेक के बाद एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अब जरा बुलेटिन में आगे बढ़ेंगे और एक और बड़ी अपडेट आप तक पहुंचाने की कोशिश की जाएगी। यूपी से कानपुर में फिर ट्रेन हादसा कराने की साजिश रची गई है। देखिए, एक बार फिर पटरी पर गैस सिलेंडर मिलने का ये मामला सामने आया है। कानपुर के अंदर लोको पायलट की सूझबूझ से ये ट्रेन हादसा टला हुआ है। कानपुर में लगातार यह तीसरी घटना निकलकर सामने आई है, जहां पर एक बार फिर से ट्रेन हादसे को जो है वो यहां पर उसके पीछे कहीं ना कहीं एक साजिश रची गई है। आप तस्वीरों में खुद देख सकते हैं, एक गैस सिलेंडर वहां पर मिला हुआ है और सिलेंडर मिलने के बाद पूरे रेल विभाग में इस वक्त हड़कंप मचा हुआ है कि आखिर कौन है जो बार बार साजिश रच रहा है रेलवे के खिलाफ, ट्रेनों के खिलाफ और ट्रेन के सामने गैस सिलेंडर, कोयला या एक तरह के पत्थर के बड़े बड़े जो वो सीमेंट से बने हुए होते हैं उनको रख दिया जाता है ताकि ट्रेन हादसा हो। हालांकि ये मालगाड़ी बताई जा रही है, लेकिन मालगाड़ी के आगे इस तरह की साजिश को रचना, इसका क्या संदेश और किन लोगों की तरफ से ये दिया जा रहा है, ये सबसे बड़ा सवाल है। लोको पायलट की सूझबूझ से ये ट्रेन हादसा फिलहाल टला है।
बिल्कुल शीतल, इसी के साथ ये हादसा जो है कानपुर में एक बार फिर से बड़ी साजिश जो है ट्रेन को पलटने के लिए जो है वो रचती हुई सामने आई, लेकिन साफ तौर पर गनीमत ये रही कि लोको पायलट ने अपनी सूझबूझ से ट्रेन को जो है मौके पर रोक दिया। और आपको बता दें कि ये छोटा एलपीजी सिलेंडर जो है ट्रेन की पटरी पर पड़ा हुआ मिला, जिसके बाद ये बड़ा हादसा होते होते टल गया। और फिलहाल पुलिस और रेल अधिकारी जो है मौके पर पहुंच गए और लगातार तीसरी घटना जो है ये देखने को मिल रही है, जहां पर जांच जो है पुलिस अधिकारियों द्वारा और रेलवे के अधिकारियों द्वारा की जा रही है।
इस सब पर सुनील गोपाल हमारे सहयोगी जुड़ चुके हैं। सुनील, अभी क्या अपडेट है?
देखिए साहिल जी, मैं बता दूं कि कानपुर के ये प्रेमपुर स्टेशन है, ये कानपुर से जो है प्रयागराज की ओर जा रही थी। सुबह 5:40 की घटना है और जैसे ही लोको पायलट को रेल प्रेमपुर स्टेशन पहुंचता है, वहां पे जो लूप लाइन होती है वहां पे इसको जैसे सिलेंडर, जो छोटा सिलेंडर है जो कि तस्वीरों में भी आप देख सकते हैं, रेड कलर का सिलेंडर है, पटरी पे जैसे भी दिखाई देता है वैसे ही लोको पायलट जो है ट्रेन का ये जो है आला अधिकारियों को, अपने कर्मचारियों को सूचना देता है। इसके बाद जो वहां पे लोग स्थानीय जो रेलवे के कर्मचारी हैं या लोकल यूं है कि जो प्रशासन की पुलिस है वो भी मौके पर पहुंचती है और उसको जो कि सिलेंडर को हर तरीके से जांच पड़ताल से करके सिलेंडर को निकाला जाता है और तब इसके बाद जो मालगाड़ी वहां से हटाई जाती है। सबसे बड़ी बात यह है साहिल जी कि जैसे कि कानपुर में एक ये किस तरीके से बात अगर बताई जाए कि दो पहले बड़े हादसे होते होते बचे हैं, वहीं आज ये कानपुर के प्रेमपुर जो है इलाहाबाद रोड पे है और यहाँ पे एक सुबह 5:40 पे जिस तरीके से रेलवे ट्रैक पे 5 केजी का सिलेंडर जो है ये यहाँ मिलता है तो लोग क्षेत्र में जो है हड़कंप मच गई। तो वहां पे अगर बात की जाए तो हालांकि
बिल्कुल सुनील, इसी के साथ इससे पहले भी कालिंदी एक्सप्रेस की अगर बात की जाए तो वहां पर भी एक सिलेंडर जो है रखा गया था, जिसके बाद ट्रेन हादसा होते होते टला था। तो क्या कुछ लगता है ये तीन बड़े हादसे होते हुए टले हैं और आखिरकार अभी तक इन लोगों को पकड़ा क्यों नहीं जा सका है? क्योंकि पुलिस और रेल अधिकारी अगर मौके पर जांच के लिए पहुंचते हैं तो जांच का नतीजा आगे क्यों नहीं आ रहा?
देखिए बता दें कि जिस तरीके से कानपुर में जो दो हादसे पहले भी हो चुके थे, हर तरीके से रेलवे अधिकारी भी हैं और कानपुर प्रशासन यहाँ तक कि एटीएस की टीमें भी इसमें जांच पड़ताल में लगी हुई है। अभी तक हालांकि ये कह पाना मुश्किल है जिस तरीके से संदिग्ध परिस्थितियों में पूछताछ भी की गई है, लोगों से पूछताछ भी की गई, मगर हालांकि अभी तक जो भी है कुछ भी निकल के नहीं आ रहा। मगर यहीं पे देखा जाए कि जिस तरीके से ये एक मालगाड़ी का जो हादसा होते होते बचा है, ये देखने वाली बात यह है कि किस तरीके से कानपुर में तिवारा हादसा होते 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 बचा है। अब यहाँ पे जिस तरीके से प्रशासन जो है कानपुर कमिश्नरेट का है और ये रेलवे के अधिकारी उन बिंदुओं पर भी जांच करने में लगे हुए हैं। लगातार जो है कानपुर कमिश्नर ज्वाइंट सीपी जो है हरिश्चंद्र वहां पहुंचे हुए हैं। हर तरीके से रेलवे के जो अधिकारी भी है वो भी मौके में पहुंच रहे हैं। और जो बात की जाए कि डॉग स्क्वाड जी
बिल्कुल सुनील, देखिए तीसरा बड़ा हादसा है और जब पहला हादसा हुआ था तो क्या जांच शुरू हुई थी, अगर हुई तो उसमें क्या कुछ निकल कर आया। दूसरा हादसा हुआ, अब निरंतर ये तीसरा हादसा कर सामने आया। हालांकि मालगाड़ी थी, लेकिन कोई भी बड़ा हादसा हो सकता है। आने वाले दिनों में एक बहुत बड़ी लापरवाही बरती जा सकती है, जिस वजह से नुकसान तो होगा ही होगा जब ट्रेन इसके सामने आएगी। अभी किस स्तर पर जांच हो रही है और अगर हो रही है तो क्या चीजें इस प्राथमिक जांच में निकलकर सामने आ रही हैं, क्या कोई किसी पे कार्रवाई हुई है या नहीं, ये सब चीजें हो रही हैं।
देखिए साहिल जी, मैं बता दूं कि जिस तरीके से जांचें रेलवे के अधिकारियों लगातार कर रहे हैं, हालांकि वहां पे जो पहले एक हादसा हुआ था कानपुर में साबरमती एक्सप्रेस का, वहां पे लोकल के जो झोपड़पट्टी थी वहां हर तरीके से जांचें की गई, हर तरीके से सीसीटीवी खंगालने भी की गई, क्योंकि ऐसे भी एक कानपुर का जो है यूं कहा जाए सूरजपुर, वहां भी एक बड़ा हादसा हुआ था। हर तरीके से दूर जो कई तरीके से बात की जाए कि लोग पुलिस प्रशासन, रेलवे का अधिकारी, एटीएस की हर तरीके से जांचों में लगी हुई है, मगर हालांकि अभी तक कुछ भी ऐसा निकल के सामने नहीं आ पा रहा जो कि अभी तक ऐसा कुछ बताया जा सकता है, और ना ही किसी तरीके से अभी कोई बिंदुओं पे ये लिखित में कोई दिया गया है कि किस तरीके से क्या है। और ये लगातार जो जांचें हैं जीरो ग्राउंड पे प्रशासन करता हुआ नजर आ रहा है। कानपुर कमिश्नरेट के भी आला अधिकारी भी और रेलवे के प्रशासन भी जो है हर तरीके से पहुंचते हैं और जांच जो करते हैं, मगर वहां पे अभी हर तरीके से जिस तरीके से रेल हादसे होते जा रहे हैं, ऐसे में किन बिंदुओं पे किस तरीके से हो रहा है, ये मामला अभी तक पूरी तरीके से खुल के नहीं आ रहा। जी।
बहुत बहुत धन्यवाद सुनील, ये तमाम जानकारी साझा करने के लिए। सुनील हमें अपडेट दे रहे थे रेल हादसों को लेकर, जिसमें उन्होंने कहा कि जांच तो हो रही है, लेकिन जांच में क्या तर्क निकल कर आ रहे हैं, क्यों ये ट्रेन हादसों को न्योता दिया जा रहा है, क्यों देश के अंदर खास तौर पर रेलवे पर एक निशाना या फिर साजिश रची जा रही है, इसके पीछे विजन क्या है, क्या कारण है, यह अभी तक साफ नहीं हो पाए हैं। अब आगे बढ़ेंगे, एक और बड़ी खबर आपको बताने की कोशिश हम करेंगे किस तरह से इस वक्त यूपी में मेरठ में लोगों ने मंत्री के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। यूपी से बड़ी जानकारी, लोगों ने सोमेंद्र तोमर के खिलाफ नारेबाजी की है। देखिए, लोगों ने एक मोर्चा खोल लिया है। विनायक कॉलोनी के निवासियों ने हंगामा कर दिया है मंत्री के खिलाफ। रास्ते पर अवैध कब्जा करने को लेकर हंगामा किया गया है। अवैध कब्जे को लेकर यह मामला है और जिसकी तस्वीरें आपके टीवी स्क्रीन पर। क्या लोग जो हैं वो लगातार ये पोस्टर्स के जरिए कह रहे हैं हमें बचाओ हमें बचाओ। उनके पोस्टर्स पर पूरी तरह से लिखा हुआ है, मंत्री के लिए हाय हाय के नारे लगे हुए हैं। और ये रास्ते पर अवैध कब्जे का पूरा मामला जिसको लेकर लोगों ने हंगामा किया है। ये यूपी का मामला मेरठ का, जहां पर लोगों ने मंत्री के खिलाफ ये मोर्चा खोल दिया। गोपाल।
बिल्कुल इसी के साथ मेरठ में भाजपा के ऊर्जा राज्य मंत्री डॉक्टर सोमेंद्र तोमर पर मोदीपुरम स्थित विनायक कॉलोनी में लोगों ने जो है ये मोर्चा खोला है और साफ तौर पर आपको बता दें कि अवैध कब्जे का मामला जो है ये सामने आया है और तूल पकड़ता हुआ ये मामला मेरठ में नजर आ रहा है, जहां पर लोगों ने इस मंत्री के खिलाफ जो है हाय हाय के नारे लगाए और 20 सितंबर को लोगों ने जमकर हंगामा जो है वहां पर किया था और विनायक कॉलोनी के निवासियों ने ये हंगामा किया, जहां पर अवैध कब्जे को लेकर ये हंगामा सामने आया था।
विधायक और मंत्री सोमेंद्र तोमर पर जमीन कब्जाने का आरोप है और आज कुछ लोग कमिश्नरी कार्यालय पर पहुंचे हुए हैं अपनी मांगों को लेकर और ज्ञापन सौंपा है कमिश्नर को और बताया है कि जो मेरठ से दक्षिण विधायक हैं और मंत्री हैं सोमेंद्र तोमर, वो उनकी ज़मीनों पर जबरन कब्जा कर रहे हैं। महिलाएं पहुंची हुई हैं और कुछ लोग हैं उनके साथ जो आज कमिश्नरी कार्यालय पर आए हैं। बताया जाता है कि कई महीनों से ये तमाम अधिकारियों के दरवाजों के चक्कर काट रहे हैं और अपनी मांग रख रहे हैं, उनके जो उनके साथ हो रहा है वो बता रहे हैं। आपका नाम क्या है?
मेरा नाम श्रीमती नवीन त्यागी है। मेरा 150 गज का प्लॉट है और जी इन्होंने परिसर रखा कि रास्ता तो मिलने का नहीं किसी भी कंडीशन में, मैंने वो खरीद रखा और आगे गेट लगवा लिया, उसे बंद करना, अंदर घुसने ही नहीं देते। और उनके जो हैं जो सिक्योरिटी वगैरह रख रखे और एक उनका पीए है, वो बहुत बदमाशी कर रहा है और ज़बरदस्ती मतलब बदतमीजी कर रहा है आकर। हर बार में कहा मेरी बात सुनोगे तो फायदे में रहोगे और पैसा ले लो, चुपचाप निकल जाओ, और नहीं तो मतलब कुछ नहीं मेरे हाथ लगने का यहाँ। हाँ वजह ये जी विधायक कब्जा रहा ना सोमेंद्र तोमर जी ऊर्जा मंत्री, वे कह रहे हैं मेरे काम की जमीन है, मेरे एरिया में पड़ रही है, मेरे मतलब उसमें पड़ रही नज़दीक में, मैं इसमें एक बढ़िया सा होटल बनाऊंगा और अब पैसे तुम 8000 गज के लेते हो ले लो।
वजह क्या है कि विधायक का इसमें रोल आ रहा है, मंत्री का?
और
देख सकते हैं ये तख्ती जो ले रखी है इसमें गृह मंत्री अमित शाह हैं, प्रधानमंत्री मोदी हैं और उत्तर प्रदेश सरकार में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ हैं और ये मेरठ साउथ भाजपा विधायक डॉक्टर सोमेंद्र हाय हाय, इस तरीके की जो तख्ती हैं ये आज लेकर मेरठ कमिश्नर सेल्वा कुमारी जे के जो मुख्य द्वार कार्यालय का वहाँ खड़े होकर आज प्रदर्शन कर रहे हैं।
जी हम मोदी जी सर
आपका नाम क्या है?
कमलेश।
आपकी ज़मीन भी कब्जाई है क्या?
हाँ, हमारा भी 100 गज का प्लॉट है, वो भी कब्जा लिया, रास्ता नहीं दे रहा और बहुत परेशान है भाई, कुछ भी सुनवाई नहीं हो रही।
कहाँ कहाँ आपने गुहार लगाई है, किन किन दरवाजों पे, सरकारी दरवाजों पर?
कई जगह, सब जगह लगा ली हमने तो द्वार।
SDM, DM,
हाँ, DM के,
SSP, DM और जी आपका सारे में यहाँ पे भी इन्होंने पहले आए थे, एक हफ्ता पहले इन्होंने एक हफ्ता टाइम दिया था, उसके बाद में यहाँ भी कोई सुनवाई नहीं हुई।
वजह क्या है, किसके दबाव में आखिर काम कर रहे हैं अधिकारी?
सुमेंद्र तोमर ऊर्जा मंत्री के।
कितने लगभग प्लॉट हैं उस इलाके में जो जिन पर जबरन कब्जा करने की कोशिश?
36 प्लॉट है, 36-37 प्लॉट हैं जी, उसमें से कुछ उन्होंने ले लिए 7-8 जबरदस्ती, और जो है वो हमारे वहीं पर पड़े हुए हैं। उनकी रोड भी ढा दी, हमारी बाउंड्री पाउंड्री सब साफ करवा दी वहाँ पर, और गेट के अंदर नहीं जान देता, बाउंसर बैठा रखे हैं वहाँ पर।
बाउंसर बिठाने के आरोप है और मंत्री पर आरोप लग रहा है। कितने प्लॉट हैं और लगातार अधिकारियों का आप चक्कर काट रहे हैं, लखनऊ जाने का भी कुछ विचार है क्या?
हाँ जी, लखनऊ जाएंगे जी, मोदी जी के, योगी जी के पास जाएंगे जी लखनऊ। अब जो है प्रोग्राम बना रहे हैं वहाँ का भी जाने का। आज जी हम संगी सोम जी से मिले थे, संगी सोम जी ने कहा भाई मेरी निधि से रास्ता लगा हुआ, मैं बिल्कुल तुम्हारा 100% रास्ता खुलवाऊंगा, जो है 100% रास्ता खुलवाऊंगा मैं जो है आपका। अरे हम उनसे वाजपेयी जी से मिले, 3 बार वाजपेयी जी से मिले, आश्वासन तो वो भी दे रहे हैं लेकिन अभी कुछ नहीं हुआ है। डीएम साहब से मिले हैं, एसडीएम साहब से मिले हैं, एसपी साहब से मिले हैं, सबसे मिल लिए जी हम जो है।
ऐसा आरोप लगते थे कि जो दूसरी सरकारें रही हैं पहले उनमें उनके नेता जमीन कब्जाते थे, लेकिन भाजपा सरकार में जिसमें खुद मुख्यमंत्री कहते हैं कि कानून का इकबाल बुलंद है, उस दौर में आप आरोप लगा रहे हैं भाजपा के मंत्री पर जो दक्षिण से विधायक हैं और दूसरी बार के विधायक हैं।
हाँ जी, पहले जी जी हाँ जी जी हाँ जी, वो जो है देखो पहले समाजवादी पर लगता था, आज जो है बीजेपी की 200, 400, 300, 240 पर क्यों आई सीटें, वो इसी कारण तो आई इन जैसे कि गुंडों के जो है वजह तक, गुंडों की वजह से आ रही इनकी जो है। हम सब बीजेपी के वोट देने वाले हैं, हम खुद योगी मोदी के लिए हम लड़ पड़े हैं लोगों से जो है।
चलिए फिलहाल वक्त एक ब्रेक का है, आप कहीं नहीं जाइएगा।
बड़ी खुश हो माँ, क्या बात है?
खुशी तो होगी क्योंकि मोदी जी देंगे हर साल 2 LPG cylinder, माँ सम्मान योजना के 18,000 रुपए और ओल्ड एज पेंशन 3 गुना करेंगे।
सच्ची?
हाँ, क्योंकि जहाँ भाजपा वहाँ विकास।
शांति, स्थिरता और विकास, जम्मू कश्मीर को मोदी पर विश्वास।